नमस्कार दोस्तो, स्वागत है मेरी यूटुब चैनल में मयब है और आज बात करेंगे कि आप कैसे बिदाउट इंवेश्टमेंट इकॉमर्स बिजनेस सुरू कर सकते हैं आप सोच रहोंगे कि ये कैसे संभव है बिदाउट इंवेश्टमेंट इकॉमर्स का जो बिजनेस है वो कैसे सुरू किया सकता है तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आप चाहें तो बिना इंवेश्टमेंट के आप इकॉमर्स बिजनेस सुरू कर सकते हैं सब कुछ विस्तार से आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ सुरू करने से पहले सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे बेल आइकन को प्रेस कर दे लेटेश्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक आप जरूर कर दे आइए इस वीडियो का सुरू करते हैं तो आज बिल्कुल संभव है इकॉमर्स प्लेटफॉर्म के द्वारा आप पैसे कमा सकते हैं ग्रat इंवेश्ट मेंट। नहीं आपको इंवेश्ट करने की जूरत हैं नहीं आपको seller account कर्येट करना है आप बिना seller account क्रयेट किये हुए आप e-commerce प्लेटफॉर्म का यूजब कर सकते हैं और वहां से पैसे कमा सकते हैं इस process का नाम है resale एक्चुल में इंडिया में इसे resale कहा जाता है बाहर के देशों में इसे drop shipping के नाम से जाना जाता है मैं दोनों में difference में सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि resale क्या है and drop shipping क्या है लेकिन लोग इंडिया में drop shipping को ही resale बोलते हैं और customer को आप sale करते हैं और बीच का जो margin है आप रखते हैं तो जो process है इसे resell कहते हैं लेकिन drop shipping कहते हैं इसमें आप products को buy नहीं करते हैं इसमें आप e-commerce में जो लिश्टेट products हैं उसके catalog को आप customer तक share करते हैं उनको आप पसंद करवाते हैं और आप customer के बिहाप में आप उन बड़े e-commerce platform पे आप उन products को order करते हैं और customer तक product को deliver करवाते हैं यहां पर आपका investment zero होता है क्योंकि product दो है किसी और seller ने प्लेटफॉर्म पे लिश्ट किया हुआ है केवल आप customer के बिहाप में order कर रहे हैं और product जो है e-commerce platform के दुआरा customer तक deliver कर दिया जा रहा है इसी process को drop shipping कहते हैं इसमें आपको कुछ invest नहीं करना होता है लेकिन resale में आपको invest करना होता है आप manufacturer से या wholesaler से products को buy करते हैं और फिर उस product को आप customer तक sale करते हैं लेकिन इंडिया में drop shipping को भी resale का नाम दे दिया गया है आप बहुत सारे YouTube वीडियो में भी आप देखते होंगे कि resale बोल के drop shipping के बारे में बताया जाता है इसलिए मैंने resale world का परियोग किया ताकि आपको confusion ना हो और अब मैं जब भी drop shipping बोलूँगा तो आप समझेगा कि मैं resale के बारे में ही बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो सबसे best platform है drop shipping के लिए वो है Misho, Shopify यह जो दो e-commerce sites है या apps है यहाँ पे आपको बहतरीन facility आपको मिलती है drop shipping की यहाँ पे आप आसानी से catalog share करने के आपको option मिल जाते है Misho पे Shopify पे जो applications है बेस्ट है अभी के समय में आप आसानी से इनके catalog को share कर सकते हैं और जो customer को आप share करेंगे उनको पता भी नहीं चलेगा कि किस platform से इन catalog को share किया गया है और उसके बाद जब customer आपको order place करेंगे तो उनके विहाप में आपको Misho पे या Shopify पे order place करना है और उसकी बाद जो भी margin आप रखना चाहते हैं जो भी amount में आप सेल करना चाहते हैं वहां पे आपको डालने का option मिल जागा इससे पहले मैंने Shopify पे कैसे order place करना है इसका वीडि दिया के लिए new हैं बाहर के देशों में बहुत सारी लोग drop shipping को अपनाते हैं drop shipping के माधियम से पैसे कमाते हैं जो invest करने के हालत में नहीं होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते या other जो platform है उसके जो catalogs है वो share कर सकते हैं और वहां से आप order generate कर सकते हैं तो यह जो तरीका इसी को drop shipping कहते हैं और बिना investment के आप इस business को कर सकते हैं तो अगर आप e-commerce business शुरू करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आप drop shipping को अपनाए और जब आपके पास थोड़े पैसे आ जा जाए उसके बाद आप invest करें और seller account आप create करें Amazon पे flip card पे Miso पे Shopify पे जहां भी आप करना चाहते हैं और आप एक seller बनके उसकी बाद आप products को sell कर सकते हैं जब आप seller account create कर लेंगे उस समय भी आप drop shipping कर सकते हैं तो दोनों को आप parallel लेके चल सकते हैं और असानी से आप e-commerce platform से without investment आप पैसे कमा सकते हैं तो अभी तक इतना है इस तरह के टेक updates के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू